हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार से स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे सामान्य hindi से संबंधित प्रमुख पंक्तियां और उन पंक्तियों को किन कवियों ने कहा है इसके बारे में देखेंगे। ऐसे सवाल प्रमुख परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं, जैसे कि UPSC, psc, ssc, bank, RRB, UGC NET, TGT, PGT और व्यापम एग्ज़ाम या जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम हैं जिसमें hindi पूछी जाती है उसमें ये सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा, यह भाग वन है। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप Tayari Karlo चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और उसमें देखें बहुत सी ऐसी वीडियो हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जाकर आप हिंदी साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं। पहला सवाल है, मसी कागद छुयो नहीं कलम गही नहीं हाथ, प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता हैं। प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन हैं? इसका जवाब है कबीर दास जी हैं। दूसरा सवाल है, हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंस अभिवादन किया और पहनाया हीरे का हार, प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता हैं। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन है? इसका जवाब है जयशंकर प्रसाद द्विवेदी जी। तीसरा सवाल है, सखी वे मुझसे कहकर जाते किस कवि की काव्य पंक्ति है? किस कवि की काव्य पंक्ति है? इसका जवाब है मैथिली शरण गुप्त जी की है। चौथा सवाल है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई, प्रस्तुत पंक्ति किस कवि की है? किस कवि की है? इसका जवाब है तुलसीदास जी की है। पांचवा सवाल है, अधिकार सुख कितना मादक किंतु सारहीन है, पंक्ति प्रसाद के किस नाटक से लिया गया है? किस नाटक से है यह प्रस्तुत पंक्ति? इसका जवाब है ध्रुव स्वामिनी नाटक से लिया गया है। छठवां सवाल है, शब्दार्थो सहितम काव्यम, यह उक्ति किसकी है? इसका जवाब है भामह की है। सातवां सवाल है, एक मनई के दुई बेटवे रहिन, ओह माँ लहुरा अपने बाप से कहिस, दादा धनमा जवन हमर बखरा लागत होए तवन हमका दे दे। यह अवतरण hindi की किस बोली में है? बोली बताना है किस बोली में है। इसका जवाब है अवधी बोली में है। आठवां सवाल है, स्नेह निर्झर बह गया रेत सतन रह गया, किसकी पंक्ति है? इसका जवाब है निराला जी की पंक्ति है। नौवां सवाल है, वदने तू भी भली बनी पाई मैंने आज तुझी में अपनी चाह धनी, किसकी पंक्ति है? किसकी पंक्ति है? इसका जवाब है मैथिली शरण गुप्त जी की है। यह पंक्ति मैथिली शरण गुप्त जी की है। दसवां सवाल है, काशी में हम प्रगट भय समानंद चेताए, किसकी पंक्ति है? किसकी है? इसका जवाब है कबीर दास जी की पंक्ति है। ग्यारहवां सवाल है, विश्व वजन की अर्चना में नहीं बाधक था इस व्यष्टि का अभिमान, किसकी पंक्ति है यह? प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? इसका जवाब है भारत भूषण अग्रवाल जी की पंक्ति है। बारहवां सवाल है, बसो मेरे नैनन में नंदलाल, किसकी पंक्ति है? उक्ति यह जो प्रस्तुत पंक्ति है यह किसकी है? इसका जवाब है मीराबाई जी की है। तेरहवां सवाल है, अमिनय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रतनार, जियत मरत झुकी झुकी परत जेही चितवत एक बार, किसकी पंक्तियां हैं? प्रस्तुत पंक्तियां किसकी हैं? इसका जवाब है रसलीन जी की हैं। अगला सवाल है, जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उसको समष्टि रूप में भाषा कहते हैं। भाषा की यह परिभाषा किसकी है? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। इसका जवाब है डॉक्टर बाबूराम सक्सेना जी की हैं। पंद्रहवां सवाल है, hindi नई चाल में ढली, यह कथन किसका है? यह भी कई बार पूछा गया सवाल है, जिसका जवाब है भारतेंदु हरिश्चंद्र का कथन है। सोलहवां सवाल है, केशव कहीं न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति, समुझी मन ही मन रहिए, के रचयिता हैं। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन हैं? इसका जवाब है तुलसीदास जी प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता हैं। सत्रहवां सवाल है, एक थाल मोती से भरा, सबके सिर पर औंधा धरा, चारों ओर वह थाली फिरे, मोती उसके एक न गिरे। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं। यह पंक्तियां किसकी हैं? इसका जवाब है प्रस्तुत पंक्तियां अमीर खुसरो जी की हैं। कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। अठारहवां सवाल है, अमीय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रत्नार किस कवि की पंक्तियां हैं? जवाब है रसलीन जी की पंक्तियां हैं। उन्नीसवां सवाल है, भागु की भीर अभीरन में गही गोविंद ले गई भीतर गोरी, इसके रचनाकार कौन हैं? जो प्रस्तुत पंक्ति है इसके रचनाकार कौन हैं? इसका जवाब है पद्माकर जी हैं। बीसवां सवाल है, नाथ संप्रदाय ने परवर्ती संतों के लिए श्रद्धाचरण प्रधान धर्म की पृष्ठभूमि तैयार कर दी। जिन संत साधुओं की रचनाओं से हिंदी साहित्य गौरवान्वित है उन्हें बहुत कुछ बनी बनाई भूमिका मिल गई। उपर्युक्त कथन है, उपर्युक्त कथन किसका है? इसका जवाब है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है।
इक्कीसवां सवाल है, आध्यात्मिक के चश्मे बहुत सस्ते हो गए हैं, उनको चढ़ाकर कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है। उसी प्रकार विद्यापति को भी वस्तुतः विद्यापति आध्यात्मिक नहीं श्रृंगारिक कवि हैं। उपर्युक्त कथन है, उपर्युक्त कथन किसका है? इसका जवाब है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। इसी प्रकार बाईसवां सवाल है, बारह बरसड़ो कूकर जीवे अरु तेहरा लो जिए सियार पंक्ति है, उक्त पंक्ति किसकी है? इसका जवाब है जगनिक जी की है। तेईसवां सवाल है, एक नार ने अचरज किया सांप मार पिंजरे में दिया पंक्ति है, बहुत ही महत्वपूर्ण और फेमस पंक्ति है, जिसका जवाब है अमीर खुसरो। चौबीसवां सवाल है, हिंदी साहित्य आदिकाल शब्द एक प्रकार की भ्रामक धारणा की सृष्टि करता है और श्रोता के चित्त में एक भाव पैदा करता है। उपर्युक्त कथन है, उपर्युक्त कथन किसका है? इसका जवाब है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। पच्चीसवां सवाल है, साहित्य का इतिहास जनता के चित्त वृत्ति का इतिहास है, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? इसका जवाब है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का यह कथन है। छब्बीसवां सवाल है, कविता उनकी श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे रह जाती है। बिहारी के संदर्भ में यह कथन किसका है? बिहारी के संदर्भ में यह कथन किसने कहा है? इसका जवाब है रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है। सत्ताईसवां सवाल है, पुस्तक जलहण हाथ दे चली गज्जन नृप काज, यह पंक्ति किसकी है? प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? इसका जवाब है चंदर बरदाई जी की प्रस्तुत पंक्ति है। अट्ठाईसवां सवाल है, आगम वेऊ पुरोड़े ही पाड़िया माण वहंती पंक्ति किसकी है? प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? उपर्युक्त पंक्ति जो है वह कल कलहपा द्वारा रचित पंक्ति है। उनतीसवां सवाल है, देव hindi के भिखारी कवि हैं, वाक्य किस विद्वान का है? इसका जवाब है लाला भगवान दीन का। तीसवां सवाल है, साखी सबदी दोहरा कही कहानी उपकान, भक्ति निसरपही अधम कवि विदही वेद पुराण, किस कवि की पंक्ति है? यह प्रस्तुत पंक्तियाँ किस कवि की हैं? इसका जवाब है तुलसीदास जी की हैं। इकतीसवां सवाल है, मस्तीन सुखा डाहिबी आसीम औरम धाहिबी धीधी धुना नूप जाहिबी फीफा फिना सत साहिबी, उपयुक्त पंक्तियाँ किस भाषा का नमूना है? जो उपरोक्त पंक्तियाँ हैं वह किस भाषा का नमूना है? इसका जवाब है पैशाची भाषा। बत्तीसवां सवाल है, जसोदा कहाँ कहो हूँ बात, तुम्हारे सुत के करतब मोह पे कहीं नहीं जात, के रचनाकार हैं? इसका जवाब है चतुर्भुज दास इसके रचनाकार हैं। तैतीसवां सवाल है, अधर मधुरता कठिनता कूच तीक्ष्णता त्योर, रस कवित्व परिपक्वता जाने रसिक न और। ये कवि हैं। इन प्रस्तुत पंक्तियों के कवि कौन हैं? जवाब है भिखारी दास। चौंतीसवां सवाल है, पानी ही तय हिम भया हिम है गया विलाय, यह पंक्ति किस कवि की है? प्रस्तुत पंक्तियां हैं कबीर दास की। पैंतीसवां सवाल है, पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, सो जाको कछु लेना हो सो लेऊ, विट्ठलनाथ का यह कथन कब का है? जवाब है सूरदास की मृत्यु पर विट्ठलनाथ ने यह कहा। छत्तीसवां सवाल है, घूंघट का पल खोल रे तो को मिलेंगे, घट घट में वो ही साई रमता, कटुक वचन मत बोल रे, किस कवि की रचना है? प्रस्तुत पंक्ति किस कवि की रचना है? जवाब है कबीर दास जी की। सैंतीसवां सवाल है, शब्दार्थौ सहितौ काव्यम काव्य की यह परिभाषा किसकी है? काव्य की यह परिभाषा किसकी है? इसका जवाब है भामह की। अड़तीसवां सवाल है, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, उपर्युक्त पंक्तियाँ किस कविता से उद्धृत हैं? किस कविता से उद्धृत है? इसका जवाब है सरोज स्मृति से। उनतालीसवां सवाल है, अब लौ नसानी अब न नसैहों किसकी उक्ति है? इसका जवाब है तुलसीदास जी की उक्ति है। चालीसवां सवाल है, विश्वजन की अर्चना में नहीं बाधक था इस व्यष्टि का अभिमान, किसकी पंक्ति है? इसका जवाब है भारत भूषण अग्रवाल जी की है। इकतालीसवां सवाल है, केशव कही न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति समुझ मन ही मन रहिए, के रचयिता हैं? प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? इसका जवाब है तुलसीदास जी। बयालीसवां सवाल है, भोगो तुम इस भांति मृत को दाग नहीं लग पाए, तुम मिट्टी में नहीं मिट्टी तुम में विलीन हो जाए, उपर्युक्त पंक्ति के रचयिता कौन है? इसका जवाब है श्याम नारायण पांडे जी हैं। तैतालीसवां सवाल है, आखिन मूंदी बे के मिस आनी अचानक पीठे उरोज लगावे, किसकी पंक्ति है? प्रस्तुत पंक्ति किसकी है? इसका जवाब है मतीराम जी की है। चवालीसवां सवाल है, सूर सूर तुलसी शशि उडुगन केशव दास, पंक्ति किसकी है? इसका जवाब है भिखारी दास जी की है। पैंतालीसवां सवाल है, फागु की भीर अभीरन में गही, गोविंद ले गए भीतर गोरी, पंक्ति के रचनाकार हैं, महत्वपूर्ण पंक्ति है, इसका जवाब है पद्माकर जी की। छियालीसवां सवाल है, डार द्रुम पालना बिछौना नौ पल्लव के सुमन छंगुला सोहे तन छवि भारी दे, पंक्ति के रचनाकार हैं कौन है? जवाब है देव। सैतालीसवां सवाल है, बिजली की चमक के समान अचानक समस्त पुराने धार्मिक मतों के अंधकार के ऊपर एक नई बात दिखाई दी। कोई हिंदू यह नहीं जानता कि यह कहाँ से आई और कोई भी इसके प्रादुर्भाव का कारण निश्चित नहीं कर सकता। भक्ति आंदोलन के विषय में ये कथन किसका है? यह जो कथन है, प्रस्तुत कथन, यह किसका है? इसका जवाब है गियर्सन का है। अड़तालीसवां सवाल है, कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया, प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, यह जायसी द्वारा पूरी हुई। यह कथन किसका है? इसका जवाब है आचार्य शुक्ल जी का है। उनचासवां सवाल है, माई न होती, बाप न होते, कर्म न होता काया, हम नहीं होते, तुम नहीं होते, कौन कहाते आया। पंक्तियां हैं, महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, किस कवि की हैं? इसका जवाब है संत नामदेव जी की हैं। पचासवां सवाल है, हिंदू पूजे देहरा मुसलमान मसीद, नामा सेविया जहाँ देहरा न मसीद, किसकी पंक्तियां हैं? प्रस्तुत पंक्तियां किसकी हैं? इसका जवाब है संत नामदेव जी की हैं। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, Tayari Karlo चैनल को। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और क्विज़, कुछ और सवाल, कुछ और बातें लेकर आएंगे। Thank you for watching this video.